नमास्कार दोस्तो आप सभी लोगा बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल अन मोल अईरवेदा में दोस्तो एक वक्त था जब डाबलटीज बड़े उमर के लोगों में होती थी लेकिन आज कलके जीवन सली के कारण डियाबर्टीज किसी भी ब्यक्ति को किसी भी उमर में हो सकता है इसलिए बक्त रहते ही आपको इस बात का ध्यान देना चाहिए कि जिस जिस से डियाबर्टीज बढ़ता हो उसे नजर अंदाज करें अपने जीवन सली को बदलें काम करें सारीक वर्क करें जिस से आपके सरीर के पैनक्रियाज अच्छे से काम करते रहें और आपको डियाबर्टीज न हो लेकिन दोस्तों अगर किसी ब्यक्ति को डियाबर्टीज हो गया है तो उसे आंवले का सेवन जरूर करना चाहिए कियोंकि आमले में एंटी डियाबेटिक गूर होता है और अगर आपको डियाबेटीज नहीं हुआ है तो अभी भी आपको आमले का सेवन जरूर करना चाहिए हमें बचपन सही पढ़ाया गया है कि आमले में सबसेदा बीटामिन सी पाया जाता है और आमला रोज सुबा एक खाने से हम बहुत सारे गंभीर समस्याओं से बच सकते हैं एक आमला रोजाना सुबा खाने से पेट में गैस नहीं बनता है और जो भी हम खाना खाते हैं वो बहुत यसानी से पस जाता है तो अगर हमारा पाचन तंतर सही हो जाए तो हमें किसी भी तरह का रोग नहीं हो सकता है तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात कर रहे हैं कि कैसे इस आमले का परयोग करके डेबेटीज को दूर किया जा सकता है तो दोस्तो अभी आमले का सीजन आ गया है आमला आपको बहुत असानी से आपके मार्केट में मिल जाएगा तो चलिए जानते हैं इस home remedy को कैसे आपको त्यार करना है तो सबसे पहले आपको यहाँ पर चार आमले लेने होंगे यह चार इस तरह से देख लिजिए size भी depend करेगा आपको यह इस तरह से चार आमले लेने हैं इसे बहुती बारिक पीस लेनी है इसके बीज को आप बाहर निकाल करके फैंक दे बहुती बारिक इसे पीस ले पीस लेने के बाद कपड़ी की मदद से इसके रस को निचोल ले निचोलने के बाद आपको इसका रस इस तरह से दोस्तों दिखाई देगा इस रस में आपको एक चीज और मिलानी है इसका रोजाना सुबह आपको सेवन करना है देखेंगे सबसे पहले यह आपके डियाबेटीज को नियंतित करेगा कुछ दिन लगातार प्रयोग करने से आपका डियाबेटीज 100% खत्म हो जाएगा तो दोस्तों इसमें आपको लालना है यह हल्दी हल्दी में भी एंटी डियाबेटीक गूर होता है हल्दी खाने से बहुत सारे चमतकारी फायदे मिलते हैं हल्दी ना सिर्फ खाने का रंग बदलता है बलकि यह हमारे सरीर के हर एक अंग का ख्याल लगता है तो चुटकी भर आपको हल्दी लेना है इतनी मातरा में और इस आमले के जूस में डालिए अच्छे से इन दोनों चीजों को मिलाइए दोस्तों आपको यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ यह दो चमस की मातरा में आमले का जूस लेना है जब आप चार आमले को पीश करके रस निकालेंगे तो दो ही चमस रस निकल पाता है और आपको इसका रोजाना सुबह सेवन कर लेना है पी लेना है देखेंगे कोशी दिन के इस्तमाल से आपका डियाबिटीज कंट्रोल होना सुरू हो जाएगा आप इसका परयोग खाना खाने से पहले कर सकते हैं आध्य गंटे के बाद खाना खा लें इसका परयोग करके देखें आपका डियाबिटीज नियंतित हो जाएगा तो दोस्तो आज के इस वीडियो में हमने आपको बताया आमले का चमतकारी पर्योग अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए अपने मित्रों में दोस्तों में इस वीडियो को सेर कीजिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए हम आपसे मिलते हैं एक और नई जनकरियों के साथ तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद